इतिहास के तीनों सेक्शंस में सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो हैं वो आधुनिक भारत से पूछे आते हैं। तो दोस्तों, हम आपके सामने आज 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आधुनिक भारत के लेके आए हैं। क्वेश्चन नंबर 1, काकोरी केस जो कि 1925 में हुआ था, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल ने अपने साथियों के साथ मिलकर ट्रेन से हथियार लूटे थे, उनके अभियुक्तों के बचाव हेतु किसकी अध्यक्षता में कांग्रेस ने एक समिति का गठन किया था? तो इसका सही जवाब है Govind Ballabh Pant. Question number 2, Lahore षड्यंत्र कांड 1931 में निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा नहीं हुई थी? तो वहां पे तीन क्रांतिकारियों को फांसी की सजा दी गई थी, सुखदेव, राजगुरु और हमारे सरदार भगत सिंह। पर बटुकेश्वर दत्त को फांसी की सजा नहीं हुई थी, इन्हें काला पानी की सजा देकर अंडमान निकोबार भेज दिया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 1 में काकोरी केस के समिति के अध्यक्ष कौन बने थे? गोविंद बल्लभ पंत। और क्वेश्चन नंबर 2 में लाहौर षड्यंत्र कांड में किसको फांसी की सजा नहीं हुई थी? तो बटुकेश्वर दत्त। क्वेश्चन नंबर 3 में हमने धार्मिक संगठन और कौन उससे जुड़े हुए उनके नाम दिए हैं। थियोसोफिकल सोसाइटी, इस संगठन का जो है स्थापना हुआ था अमेरिका में, लेकिन बाद में इसने चेन्नई अडियार में अपना सेंटर खोला था और एनी बेसेंट को इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया था। एनी बेसेंट ने आगे चल के स्वतंत्रता संग्राम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सत्य शोधक समाज जो है वो महाराष्ट्र में प्रभावशाली रहा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट समाज था जिसने नीचे वर्ग को उठाने के लिए काफी काम किए। इससे जुड़े थे ज्योतिबा फुले और इन, इनको महात्मा फुले भी कहते हैं और इनकी बहुत फेमस किताब है गांधीगिरी, सॉरी गुलामगिरी। प्रार्थना समाज, ये भी महाराष्ट्र का है। इसके संस्थापक रहे हैं आत्माराम पांडुरंग और बाद में महादेव गोविंद रानडे इससे जुड़े थे। ध्यान रहे या कंफ्यूज ना हो, जो प्रार्थना समाज है इनके संस्थापक नहीं थे महादेव गोविंद रानडे, इसके संस्थापक थे आत्माराम पांडुरंग, लेकिन बाद में जो है महादेव गोविंद रानडे इससे जुड़े थे। देव समाज के संस्थापक शिव नारायण अग्निहोत्री। तो इसमें एनी बेसेंट को छोड़ के बाकी जो तीनों नाम दिए हैं, सत्यशोधक समाज के संस्थापक ज्योतिबा फुले, प्रार्थना समाज के संस्थापक आत्माराम पांडुरंग, देव समाज के संस्थापक शिव नारायण अग्निहोत्री। थियोसोफिकल सोसाइटी ये अमेरिका में इसकी संस्थापना हुई थी और इसके जो संस्थापक थे उसमें ऑलकॉट और मैडम ब्लावाट्स्की थी और इसकी अध्यक्ष थी एनी बेसेंट इंडिया में, जो कि आयरलैंड से आई थी। बाद में इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी और नरम दल और गरम दल को मिलवाने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी।
क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें हमने मैच करके आपको दिखाया है गदर पार्टी, जो कि सैन फ्रांसिस्को यूएसए में इसका स्थापना हुआ था 1913 में। इससे जुड़े हैं लाला हरदयाल और सोहन सिंह भाकना। ये एक मैगजीन भी निकालते थे जो कि एक साप्ताहिक मैगजीन थी गदर नाम से, और ये मैगजीन छपी थी सबसे पहले उर्दू भाषा में। काकोरी षड्यंत्र, जिसमें अंग्रेजों के हथियार लूटे गए थे काकोरी में 1925 में, इसमें अहम भूमिका निभाई थी रामप्रसाद बिस्मिल ने। लाहौर षड्यंत्र 1931, इसमें भगत सिंह और उनके दो साथियों को फांसी की सजा दी गई थी। चटगांव शस्त्रागार हमला में 1930 में सूर्य सेन शामिल थे और इनका, इनके साथ दिया था कल्पना दत्त ने। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया धार्मिक संस्थान से। इसमें थियोसोफिकल सोसाइटी छोड़ के बाकी तीनों समाज के संस्थापक के नाम दिए गए हैं, जैसे सत्यशोधक समाज के संस्थापक ज्योतिबा फुले, प्रार्थना समाज के आत्माराम पांडुरंग, देव समाज के शिवनारायण अग्निहोत्री। थियोसोफिकल सोसाइटी जो है ये अमेरिका में बनी थी, इसके संस्थापक जो है वो ऑलकॉट और मैडम ब्लावाट्स्की थे, इसकी अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। और क्वेश्चन नंबर फोर में हमने डिफरेंट पार्टी या षड्यंत्र से कौन जुड़े थे उनका नाम दिया है। तो गदर पार्टी से लाला हरदयाल, काकोरी षड्यंत्र से रामप्रसाद बिस्मिल, लाहौर षड्यंत्र से भगत सिंह और चटगांव शस्त्रागार हमला से सूर्य सेन। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो इसका सही जवाब है उदत मार्तंड, जो कि 1826 में पब्लिश हुआ था। किसके द्वारा? जुगल किशोर शुक्ल के द्वारा। Question number six, Asiatic Society of Bengal के संस्थापक कौन थे? आपको बता दें कि जो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल है ये पूरे एशिया में आर्किट मतलब आर्कियोलॉजी का काम करती थी, जो भी यहाँ का कल्चर है उस पर वर्कआउट करती थी, और इसके संस्थापक हैं sir William Jones. Sir William Jones ही थे जिन्होंने सर्वप्रथम चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहते हैं, इसके बारे में बताया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, किसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो इसका आंसर है Charles Wilkins. Again very important question. तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हो गया हिंदी का पहला समाचार पत्र, यह है उदत मार्तंड, किसके द्वारा पब्लिश? जुगल किशोर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक, तो इसका आंसर है सर विलियम जोन्स। और क्वेश्चन नंबर सेवन में किसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो sir Charles Wilkins.
क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही जवाब है 15 अगस्त 1906। आपको बता दें कि स्वदेशी आंदोलन के दौरान शिक्षा पे काफी जोर दिया गया और बंगाल में जो भी फ्रीडम फाइटर्स हैं उन्होंने मिलकर राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की नींव रखी थी 15 अगस्त 1906 में। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम भाग लिया था? तो इसका जवाब है कलकत्ता अधिवेशन 1901 में महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर टेन, महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेजी मित्र का नाम क्या था? तो वो है सर चार्ल्स एंड्रयूज, जिसको दीनबंधु एंड्रयूज के नाम से भी जानते हैं। ये एटक के आगे चलकर प्रेसिडेंट भी बने थे। तो क्वेश्चन नंबर एट हो गया नेशनल एजुकेशन काउंसिल यानी कि राष्ट्रीय शिक्षा परिषद, जो कि स्वदेशी आंदोलन के दौरान इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1906 में, ताकि एजुकेशन सिस्टम जो है वो इंडियन तरीके से किया जा सके और स्वदेशी शिक्षा पे भी जोर दिया जा सके। किस कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम भाग लिया था? तो उसका सही जवाब है कलकत्ता अधिवेशन 1901 में। महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेजी मित्र का नाम बताएं तो वो है सर चार्ल्स एंड्रयूज, जिनको हम दीनबंधु एंड्रयूज के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, बंबई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस यानी कि All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई? तो ये हुई 31 अक्टूबर 1920 में। किसके द्वारा? एन एम जोशी के द्वारा। पर ध्यान ये रहे कि जो प्रथम अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। ये ईयर जो है 1920 इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, क्योंकि 1920 में ही ताशकंद में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था एम एन रॉय के द्वारा, और यहाँ इंडिया में बंबई में हुआ था आईटेक का गठन, अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस, किसके द्वारा? एन एम जोशी के द्वारा। और इसके प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? Lala Lajpat Rai. Question number 12, independence for India League की स्थापना किसके विरोध में हुई थी? तो ये हुई थी नेहरू रिपोर्ट के विरोध में। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और एस श्रीनिवास अयंगर। ध्यान रहे कि जो जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस इसके सचिव थे और इसके अध्यक्ष थे एस श्रीनिवास अयंगर। और पार्टी का नाम क्या था? Independence for India League. क्यों इसकी स्थापना हुई थी? क्योंकि नेहरू रिपोर्ट ने पूर्ण स्वराज का मांग नहीं किया था, बल्कि बस स्वराज का डिमांड किया था। और जो जवाहरलाल नेहरू हैं, सुभाष चंद्र बोस हैं, ये इससे नाखुश थे।
ध्यान रहे फ्रेंड्स कि इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग एक अलग संस्था है और इंडियन इंडिपेंडेंस लीग एक अलग संस्था है जिसको रास बिहारी बोस ने स्टैब्लिश किया था। तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि हमने क्वेश्चन जो पूछा उसमें इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग पूछा है, जिससे एसोसिएटेड थे एस श्रीनिवासन अयंगर, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस। और जिसका स्थापना क्यों हुआ था? क्योंकि नेहरू रिपोर्ट में जो है पूर्ण स्वराज की मांग नहीं की गई थी। और इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसके द्वारा हुई थी? रास बिहारी बोस का, जिस, जिन्होंने आजाद हिंद फौज में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हमने यहाँ इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर के नाम दिए हैं और मैच किया है कि किसको कौन पब्लिश करता था। तो जो लीडर है इसको पब्लिश करते थे मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय जिन्होंने आगे चल के बीएचयू की स्थापना की। सर्च लाइट बिहार के Sachchidanand Sinha, New India Annie Besant, Bombay Chronicle Firoz Shah Mehta. Leader Madan Mohan Malviya, Searchlight Sachchidanand Sinha, New India Annie Besant, Bombay Chronicle Firoz Shah Mehta. ये सब न्यूज़पेपर हैं जो ये महानुभाव के द्वारा पब्लिश किए जाते थे। तो आपको मैच द फॉलोइंग करके आ सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यहाँ हमने इंपॉर्टेंट जो एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हैं उसको डिस्कस किया है और वो किसके द्वारा किया गया है ये भी बताया है आपको। जैसे जमीन से संबंधित स्थायी बंदोबस्त जिसके द्वारा जो है जमींदारी सिस्टम को काफी बढ़ावा मिला, वो शुरू किया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। सहायक संधि ये चालू हुआ था लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। इसमें जो है भारतीय राजा महाराजा का जो है अंग्रेज सपोर्ट प्रोवाइड करते थे और इसके बदले राजा महाराजा जो है ये प्रॉमिस करते थे कि वो कोई भी डिसीजन जो है बिना ब्रिटिश के नहीं लेंगे और ब्रिटिश सरकार को वो फाइनेंस से भी मदद करते थे। स्थानीय स्वशासन यानी कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, तो इससे जुड़े हैं लॉर्ड रिपन। ये एक रेजोल्यूशन लेके आए थे 1882 में, जिसके द्वारा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट यानी कि स्थानीय स्वशासन को काफी बढ़ावा मिला था। तो इसलिए इनको भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक भी कहते हैं लॉर्ड रिपन को। चतुराईपूर्ण निष्क्रियता ये जॉन लॉरेंस के द्वारा अफगानिस्तान में अपनाई गई थी कि हमको इंटरफेयर करना ही नहीं है अफगानिस्तान के मैटर में, और इसको चेंज किया था, मतलब फॉरवर्ड पॉलिसी लाए थे लॉर्ड लिटन। तो ध्यान रहे, मास्टर इनएक्टिविटी यानी कि चतुराईपूर्ण निष्क्रियता अफगानिस्तान में किसने अपनाई थी? जॉन लॉरेंस ने, और उसको उल्टा किया था लिटन ने। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस, सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली, स्थानीय स्वशासन लॉर्ड रिपन, चतुराईपूर्ण निष्क्रियता जॉन लॉरेंस। और इसके ऊपर तो हमने मैगजीन मतलब न्यूज़पेपर देखा ही देखा।
क्वेश्चन नंबर 15, किसने सिविल या नेटिव मैरिज एक्ट 1872 पारित करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो इसका जवाब है केशव चंद्र सेन। और नेटिव मैरिज एक्ट के द्वारा जो फीमेल है उनका मैरिजेबल एक्ट 14 साल रखा गया और मेल का 18 ईयर्स। लेकिन कंट्रोवर्सी तब हो गई जब केशव चंद्र सेन ने अपने खुद की बेटी की जो शादी है वो 13 साल में कर दी और ब्राह्मो समाज में एक और डिवीजन हो गया जिसको ब्राह्मो समाज ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाने लगा। तो ये केशव चंद्र सेन जो है वो तीसरे महत्वपूर्ण लीडर थे ब्राह्मो समाज के। पहले तो फाउंडर थे राजा राममोहन रॉय, दूसरे थे देवेंद्रनाथ टैगोर, और फिर देवेंद्रनाथ टैगोर से मतभेद हो गया तो केशव चंद्र ने खो, केशव चंद्र सेन ने खोला ब्राह्मो समाज ऑफ इंडिया, और जो देवेंद्रनाथ टैगोर का था उसको आदि ब्राह्मो समाज कहा जाने लगा। किसने हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम यानी कि हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट पारित करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? ये पारित हुआ था 1856 में। तो इसका जवाब है Ishwar Chandra Vidyasagar. Question number 17, madam Cama, जिनको जैसे गांधी जी को फादर ऑफ इंडिया बोलते हैं वैसे इनको मदर ऑफ इंडिया बोलते हैं। 1907 में प्रथम फर्स्ट टाइम कहाँ तिरंगा ध्वज फहराया था? तो इसका सही जवाब है स्टुटगार्ट जर्मनी में। तो क्वेश्चन नंबर 15, नेटिव मैरिज एक्ट 1872 पारित करवाने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो इसका जवाब है केशव चंद्र सेन। क्वेश्चन नंबर 16, 1856 में हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट पास करने में किसने इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई? तो इसका जवाब है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। और question number 17, mother of India madam Cama, उन्होंने 1907 में प्रथम टाइम प्रथम बार तिरंगा ध्वज कहाँ फहराया था? तो इसका आंसर है स्टुटगार्ट जर्मनी। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये क्वेश्चंस समझ में आ रहे होंगे। ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, इनको अच्छे से देखिए और समझे। क्वेश्चन नंबर 18, 1927 में बटलर कमेटी का गठन किया गया था, इसका उद्देश्य क्या था? तो बटलर कमेटी का उद्देश्य था कि जो भारत सरकार है और जो प्रिंसली स्टेट है, देसी राज, उनके बीच जो संबंध है वो सुधरे। क्वेश्चन नंबर 19, आजाद हिंद फौज इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना किसके द्वारा हुई थी? तो देखिए यहाँ काफी कंफ्यूजन होता है, कुछ लोग सुभाष चंद्र बोस टिक कर देते हैं, कुछ रास बिहारी बोस, लेकिन इसका सही जवाब जो है वो मोहन सिंह है। मोहन सिंह ने ही जापानियों से कहकर उन भारतीयों को रिलीज करवाया था जो कि अंग्रेज की तरफ से फाइट कर रहे थे और अपनी एक फौज तैयार की थी, आजाद हिंद फौज। बाद में आके इससे रास बिहारी बोस जुड़े और फिर बाद में जब सुभाष चंद्र बोस इसमें ऐड हुए तो फिर ये और हिट हो गया। और आपको बता दें कि आजाद हिंद फौज दिवस कब मनाया जाता है, तो यह है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को।
Last question, question number 20, cabinet mission जो कि अंग्रेज सरकार की आखिरी कोशिश थी कि भारत का बंटवारा ना हो, लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना के डायरेक्ट एक्शन डे और खूब सारे दंगे की वजह से ऐसा नहीं हो पाया। इस कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका सही जवाब है लॉर्ड पैथिक लॉरेंस। और ये मिशन आया कब था? 1946 में। इसमें दो अन्य सदस्य जो थे उनके नाम है स्टैनफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर। ध्यान रहे कि जो वाइसरॉय हैं, उस समय जो भारत के वाइसरॉय थे लॉर्ड वेबल, वो कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे। तो फ्रेंड्स, चूंकि अब टाइम कम रह गया है, आप जरूर से कम से कम एक सेट डेली बनाएं, उसका एनालिसिस करें कि आप जो गिवन टाइम है उसमें कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, और जो भी आपका वीक सेक्शन है उस पर अच्छे से वर्कआउट करें ताकि आपकी जो जीत है वो सुनिश्चित हो जाए। मेहनत होगी, जीत होगी। All the best and thank you.